नमस्कार MV health tips channel में आपका स्वागत है। दोस्तों, मेरे चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब करें, लाइक करें एंड शेयर करें, क्योंकि हम आपके सामने कुछ ऐसी टिप्स, ऐसी जानकारी लेकर आते हैं जो आपके लिए जाना बेहद इंपॉर्टेंट और आपके लिए बहुत ज़्यादा गुणकारी होती है। चलिए दोस्तों, आइए आज की वीडियो में देखते हैं क्या है खास। आज का हमारा टॉपिक है खसखस के फायदों के बारे में। जी हाँ दोस्तों, खसखस मूल रूप से एक तिलहन के रूप में इस्तेमाल की जाती है और यह खसखस के पौधे से प्राप्त होता है। तीन हजार से भी अधिक वर्षों से इसकी खेती होती आ रही है। कई यूरोपीय राष्ट्रों, ऑस्ट्रेलिया, भारत और रुड़की जैसे देशों में इसकी खेती की जा रही है। भारत में इसकी खेती मुख्य रूप से उत्तर प्रदेश, पंजाब के होशियारपुर, राजस्थान और मध्य प्रदेश में की जाती है। आमतौर पर लोगों को खसखस के पौधे में मात्र गुणों के कारण खसखस के सेवन को लेकर चिंता होती है। यह सच है कि इसके कच्चे बीजों में मार्फिन जैसे अल्फाइड होता है। इसमें दर्द निवारक नशे की आदत भी छूट सकती है, लेकिन इसके पके हुए बीजों में यह ना की मात्रा में पाया जाता है, जिससे किसी भी प्रकार की लत नहीं लगती है। खसखस में कैल्शियम, पोटेशियम, मैग्नीशियम और आयरन जैसे खनिजों की अच्छी मात्रा होती है। साथ ही यह फाइबर और आवश्यक फैटी एसिड में समृद्ध होता है, जो हमारे संपूर्ण स्वास्थ्य को अच्छा रखने में मदद करता है। आमतौर पर इसका प्रयोग खाने के स्वाद को बढ़ाने के लिए किया जाता है। इसके और भी बहुत सारे स्वास्थ्य लाभ हैं, जिनके बारे में आगे हम आपसे आकर चर्चा कर रहे हैं। जी हाँ दोस्तों, सबसे पहले हम बात करते हैं मुंह के अल्सर से संबंध में। Ayurvedic के अनुसार शरीर में अत्यधिक गर्मी के कारण मुंह में अल्सर की समस्या हो सकती है। खसखस हमारे शरीर पर ठंडा प्रभाव डालता है और मुंह के अल्सर से राहत दिलाने में हमें बहुत ज्यादा मदद करता है। अल्सर से तत्काल राहत प्राप्त करने के लिए इसे पीसकर इसमें थोड़ी सी चीनी मिला लें और इसका सेवन करें। इसके अलावा खसखस कब्ज को दूर करने में भी बेहद फायदेमंद होता है। खसखस में बहुत अधिक डाइटरी फाइबर्स पाया जाता है, जो कि कब्ज की समस्या से हमें छुटकारा दिलाने में बहुत ज्यादा मदद करता है। इसके साथ साथ इसके सेवन से बहुत लंबे समय तक भूख नहीं लगती है। कब्ज की समस्या से राहत दिलाने के लिए इसे पीसकर भोजन से पहले इसका सेवन करें या इसे अपने पकवान में मिलाएं। यदि आप अनिद्रा या थकान की समस्या से पीड़ित हैं तो खसखस को पीसकर गर्म दूध और चीनी के साथ मिलाकर सोने से एक घंटे पहले आपको पी लें। यह नींद की समस्या से छुटकारा दिलाने में आपकी बहुत ज्यादा मदद करेगा। खसखस के बीजों में कई यौगिक पाए जाते हैं जो न्यूरोट्रांसमीटर के उत्पादन में मदद करते हैं, जिससे मस्तिष्क को बेहद और बेहतर प्रदर्शन करने में मदद मिलती है। खसखस में आवश्यक फैटी एसिड पाए जाते हैं, जैसे कि लिनोलिक एसिड, जो कि शरीर में रक्त कोलेस्ट्रॉल के स्तर को कम करने में हमारी मदद करता है। यह दिल की बीमारियों और दिल के दौरे को भी रोकने में मदद करते हैं। दिल के स्वास्थ्य को अच्छा रखने के लिए खसखस को अपने भोजन में जरूर शामिल करें। खसखस के बीजों में कैल्शियम, फास्फोरस पाया जाता है, जो हड्डियों के स्वास्थ्य में बहुत ज्यादा मदद करता है। खसखस के बीज में मैग्नीज भी होता है, जो कोलेजन यानी कि प्रोटीन, जो कि हड्डियों की हानि को रोकता है और उसके उत्पादन को बढ़ाने में हमारी बहुत ज्यादा मदद करता है। जोड़ों के दर्द और सूजन से तुरंत पाने के लिए इसे पीसकर पेस्ट बना ले और दर्द और सूजन वाली जगह पर इसका लेप लगाएं। खसखस खुजली और त्वचा पर त्वचा संक्रमण के उपाय के लिए भी यह बहुत फायदेमंद होती है। इसमें सूजन विरोधी गुण पाए जाते हैं और यह मुकाबला उनसे लड़ने में बहुत ज्यादा मदद करते हैं। के लिए आप खसखस में नींबू की कुछ एक बूंदे मिलाकर मोटा पेस्ट बना लें और त्वचा के संक्रमण जैसे जलन, संक्रमण जैसे खुजली वाले हर क्षेत्र पर लगा ले, इससे आपको लाभ मिलेगा। खसखस में कैल्शियम, आयरन और तांबा जैसे खनिज पदार्थ पाए जाते हैं और यह खनिज न्यूरोट्रांसमीटर को नियमित करने में मदद करते हैं और मस्तिष्क के कार्य में सुधार लाते हैं। साथ साथ ही यह खनिज के सामान्य वृद्धि में मदद करते हैं। शरीर में जिंक की कमी के कारण भी प्रतिरक्षा प्रणाली बिगड़ जाती है। खसखस जो कि जिंक से भरपूर है, उसके नियमित सेवन से हमारी प्रतिरक्षा प्रणाली मजबूत होती है। यह प्रतिरक्षा कोशिकाओं का निर्माण करने में भी बहुत ज्यादा हमारी मदद करता है, जिससे हमारी प्रतिरक्षा बढ़ती है। खसखस दर्द से राहत देने में हमारी बहुत ज्यादा मदद करता है। इसको चबाने से दांत के दर्द के साथ साथ मांसपेशियां और तंत्रिका तंत्र की समस्या से हमें राहत मिलती है। यदि आपको कोई विशेष समस्या है तो इसका सेवन करने से Ayurvedic डॉक्टर से परामर्श जरूर करें। यदि आप अस्थमा और अन्य श्वसन समस्या से बहुत लंबे से पीड़ित हैं तो यह बहुत ज्यादा फायदेमंद होता है। खसखस सर्दी आदि दवा के रूप में कार्य करता है और वायु मार्ग और गले के मार्ग को साफ करने में हमारी मदद करता है। यह खांसी की समस्या को भी कम करता है और श्वसन समस्याओं को रोकने में मदद करता है। खसखस में एंटीऑक्सीडेंट और फाइबर पाया जाता है, जो शरीर में विषाक्त पदार्थों को बाहर निकालने में हमारी मदद करता है। यह विषाक्त पदार्थ गुर्दे की पथरी सहित अन्य प्रकार की समस्याओं को जन्म दे सकता है। नियमित रूप से इसका सेवन करने से आप इस समस्या से बच सकते हैं। इसके अलावा कोई भी समस्या हो दुनिया की, आप ठीक से नहीं इस्तेमाल करेंगे तो आपको फायदे की जगह लॉस भी हो सकता है। तो आइए जानते हैं, यदि आप खसखस को अत्यधिक मात्रा में सेवन करते हैं तो इसके क्या-क्या आपके लॉस हो सकते हैं। खसखस का थोड़ा भी सेवन करने से यदि आप यूरिन टेस्ट के लिए जाते हैं तो इसका सकारात्मक प्रभाव निकल सकता है। आपने इसे ज़्यादा प्रयोग किया है। उदाहरण के लिए खसखस एक अध्ययन में खसखस के सेवन के एक दिन बाद तक सकारात्मक प्रभाव दिखाई दिए। डॉक्टर्स के अनुसार खसखस का अधिक मात्रा में सेवन करने से श्वसन और कार्डियोवास्कुलर सिस्टम में परेशानी हो सकती है, साथ ही चेतना बिगड़ सकती है और चक्कर भी आ सकता है। भौगोलिक और कटाई को प्रभावित करने वाली चीजों से और इसकी मात्रा काफी विभिन्न हो सकती है, जिससे खसखस के यह दोष प्रभाव तीव्र हो सकते हैं। खसखस में दोनों प्रकार के घातक प्रसिद्ध होते हैं। इसके चाय की थोड़ी मात्रा में बेहोशी, मितली, त्वचा की खुजली, कब्ज आदि मूत्र प्रतिधारण जैसी समस्याएं उत्पन्न हो सकती है। इसका अधिक सेवन करने से श्वास लेने में समस्या और हृदय की गति कम हो सकती है। अगर आप शराब पीते हैं और खसखस की चाय का सेवन भी कर रहे हैं तो यह आपके लिए बहुत ज़्यादा गंदा और हानिकारक हो सकता है। तो दोस्तों, देखा आपने खसखस के कितने फायदे और कितने नुकसान भी हैं। तो आप भी इस वीडियो को लाइक जरूर करें, क्योंकि हमें कुछ ऐसे ही और वीडियोस बनाने की प्रेरणा मिलती है। और मेरे इस चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करना ना भूलें।